फ्रेंड्स, History 360 की आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। देखिए, अपनी पिछली क्लासेस में हम लोगों ने नियतिवाद, संभववाद, नवनियतिवाद जैसी विचारधाराओं को देखा और उसके बाद हम लोगों ने जो भूगोल में द्वैतवाद यानी डुअलिज्म है उसको देखा। डुअलिज्म में हम लोगों ने देखा कि भूगोल के दो भाग हो गए, एक जिसे सामान्य भूगोल कहा गया और दूसरा जिसको प्रादेशिक भूगोल कहा गया। और कुछ समय के लिए जो प्रादेशिक भूगोल है, जिसे वर्णात्मक भूगोल भी कहते हैं, उसका प्रभाव ज्यादा हो गया और जो सामान्य भूगोल है वो पीछे छूट गया। अब प्रादेशिक भूगोल क्योंकि केवल स्थानों का वर्णन करता है, यानी कि पहाड़ कहाँ पे है, संस्कृति कैसी विकसित हुई है, तो इसलिए भूगोल की जो प्रायोगिक उपयोगिता है, जैसे कि इंडस्ट्रीज कहाँ पे लगाई जाएं और इस तरह के प्रश्नों का हल देने की जो भूगोल की उपयोगिता है वो समाप्त होने लगी। कई सारी यूनिवर्सिटीज ने भूगोल को पढ़ाना भी बंद कर दिया। ऐसे में भूगोल में 1950, 1940, 1950 में एक नया आंदोलन दिखाई देता है, जिसको हम लोग मात्रात्मक क्रांति के नाम से जानते हैं। मात्रात्मक क्रांति ने फिर से जो सामान्य भूगोल है, जिसमें नियम बनाए जाते हैं, मॉडल बनाए जाते हैं, गणित, सांख्यिकी, कंप्यूटर का उपयोग होता है, इस तरह के सामान्य या व्यवस्थित भूगोल को फिर से जो है आ, मात्रात्मक क्रांति के द्वारा आगे लाया गया। और भूगोल में बहुत सारे मॉडल, आ, जैसे कोटि आकार नियम हो गया, वेबर का मॉडल है, तंत्र विश्लेषण है, इस तरह के बहुत सारे नियम और मॉडल का निर्माण होने लगा। अब देखिए, ये और नियम और मॉडल जब बनाए जा रहे थे तो एक समस्या ये आई कि इनमें मनुष्य की संस्कृति, मनुष्य के विचार, मनुष्य की आस्था, धर्म, इन चीजों को स्थान नहीं दिया जा रहा था। इसकी वजह से देखा गया कि जैसे गरीबी की समस्या है, तो गरीबी की समस्या कई बार एक विशेष वर्ग से, जैसे अमेरिका में जो अश्वेत लोग हैं उनसे जुड़ी हुई थी, और इस तरह की जो समस्याएं थी, जो गरीबी की समस्या थी, भुखमरी की समस्या थी, अपराध की समस्या थी, इनके ऊपर मात्रात्मक क्रांति ध्यान केंद्रित नहीं कर पा रही थी। तो ऐसे में अब यहां से आपको भूगोल में दो तरह की विचारधाराएं देखने को मिलेंगी। एक वो जो मात्रात्मक क्रांति को सपोर्ट करती थी, जैसे प्रत्यक्षवाद हो गया। दूसरा वो जो आ, मात्रात्मक क्रांति का बहुत ज्यादा विरोध करती थी, जैसे कल्याणवाद है, जिसे के वजह से कल्याणकारी भूगोल सामने आया। आ, आदर्शवाद ने भी आ, जो मात्रात्मक क्रांति है, कह लीजिए कि आप ऐसे कह सकते हैं कि जो आदर्शवाद की पुरानी विचारधारा थी वो भी मात्रात्मक क्रांति के कहीं ना कहीं विरोध में खड़ी थी। तो कुल मिलाकर आपको दो तरह की विचारधाराएं दिखेंगी, एक जो मात्रात्मक क्रांति को सपोर्ट करती हैं और दूसरी जो मात्रात्मक क्रांति के खिलाफ है। अब देखिए, एक एक करके हम लोग इस तरह की विचारधाराओं को देखेंगे। इसी टॉपिक को हम लोग कहते हैं रिसेंट ट्रेंड इन geography. और मैंने ये सारा कॉन्सेप्ट आपको इसलिए बता दिया जिससे कि जब मैं आपको अलग-अलग विचारधाराएं समझाऊं तो आप उनको आसानी से रिलेट कर पाए। सबसे पहले देखिए, हम लोग समझते हैं आदर्शवाद की विचारधारा, भूगोल में आदर्शवाद।
देखिए, आदर्शवाद क्या कहता है कि विश्व के बारे में जितना भी ज्ञान आपके पास है वो आपके विचार और अनुभव का परिणाम है। जैसे कि अगर आप कालाहारी के मरुस्थल में नहीं गए हैं तो उसके बारे में आपके माइंड में एक बस मैप होगा। आपने कहीं से कुछ सुना है, कहीं टीवी पे देखा है, कहीं फोन में कोई वीडियो देखा है, उस सबको मिला करके अपने माइंड में आपने एक पिक्चर बना ली है कालाहारी मरुस्थल की। तो इसी तरह से जो भी हम दुनिया देखते हैं वो हमारे विचार और अनुभव पे आधारित होती है। हम वास्तविकता नहीं बल्कि अपने विचार और अनुभव के माध्यम से दुनिया को देखते हैं। जैसे कि एक उदाहरण अगर दूं तो एक पर्वत है। अब इस पर्वत को जितने लोग देखेंगे सभी की नजर इस पर्वत के लिए अलग-अलग होगी। कोई इससे डर सकता है, किसी के लिए यह पर्वत पवित्र हो सकता है। यानी कि अंततः जो संसार है वो आपके विचारों का परिणाम है। तो मस्तिष्क में रचे बसे विचार ही आदर्श हैं, वही वास्तविकता है। अच्छा देखिए, इसमें एक बात आती है आदर्शवाद में, भूगोल का सिद्धांत है तो इसमें बात आती है कि आ, शोध कैसे करेंगे, रिसर्च कैसे करेंगे। तो मेथड है सोच, पुनर्सोच, पुनर्रचना। यानी कि देखिए क्या कहा जा रहा है कि मान लीजिए आज से एक हजार साल पहले एक विशेष तरह की बस्ती थी। अब उस बस्ती को बसाने वाले लोगों का जो माइंडसेट होगा, जो सोचने का तरीका होगा, वो भी एक विशेष तरह का होगा। तो कहा जा रहा है पहले आप उस विचारधारा को समझिए, उन लोगों की विचारधारा को समझिए जिन्होंने उस बस्ती को बसाया था हजार साल पहले। फिर आप फिर से सोचिए, यानी कि पुनर्सोच करिए कि अगर आप वहां पर होते तो आप क्या-क्या डिसीजन लेते, और इसके आधार पर आप ये बता पाएंगे कि उस समय ये बस्ती जैसी भी हजार साल पहले डेवलप हुई वो क्यों हुई। यानी कि कुल मिलाकर के जब हम लोग कहे परेशान होते हैं तो हम लोग कहते हैं कि मेरी जगह पे आकर सोचो। वही चीज कही जा रही है कि जिसने, जिस मानव समुदाय ने एक समय पे उस बस्ती को डेवलप किया था या उस कृषि के पैटर्न को डेवलप किया था किसी भी चीज के बारे में, उसके स्थान पर आपको जाना होगा या आपको अपने माइंड को उसी टाइम में उसी माइंडसेट में ले जाना होगा और फिर इसके बारे में सोचना होगा। क्यों इतने डिटेल में पढ़ाया, एक क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन आया, यह कथन कि वह पद्धति जिसके द्वारा व्यक्ति उन लोगों जिनकी क्रियाओं को वो स्पष्ट करना चाहता है उनकी सोच के बारे में पुनः विचार कर सकता है, मानव भूगोल के किसके दर्शन का संकेत करता है। यानी कि जिन लोगों के बारे में आप जानना चाहते हैं उनकी सोच के बारे में पुनः विचार कर सकें। तो ये अभी मैंने आपको बताया सोच, पुनर्सोच और पुनर्रचना आदर्शवाद सिद्धांत के अंतर्गत आता है।
एक और क्वेश्चन देखिए जो प्रायः पूछ लिया जाता है, भूगोल में आदर्शवाद के समर्थक निम्नलिखित में से कौन से थे आ, या कौन हैं? तो गुलके, जो गुलके हैं ये भूगोल में आदर्शवाद के समर्थक हैं। अब देखिए इसके बाद दूसरी विचारधारा आ जाती है पॉजिटिविज्म की विचारधारा। इसको हिंदी में कहेंगे प्रत्यक्षवाद। क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि मात्रात्मक क्रांति के पीछे कौन सी विचारधारा थी, तो प्रत्यक्षवाद की विचारधारा थी। अच्छा देखिए, आदर्शवाद की जो विचारधारा अभी अभी हम लोगों ने देखी, ये इसकी ठीक विरोधी है, यानी प्रत्यक्षवाद और आदर्शवाद विरोधी विचारधाराएं हैं। अब देखिए समझ लेते हैं कि ये प्रत्यक्षवाद की जो विचारधारा है वो क्या है। देखिए हम लोगों ने देखा कि जो आदर्शवादी लोग हैं वो कह रहे थे कि जो दुनिया है वो मनुष्य के विचारों का परिणाम है, यानी हम जैसा देखते हैं हमें दुनिया वैसी ही दिखती है। प्रत्यक्षवादियों ने इस चीज का विरोध किया और विरोध करने का कारण भी था कि देखिए अगर आपको कोई रिसर्च करना है तो आप ऐसे नहीं कह सकते हैं कि दुनिया विचारों का परिणाम है, आपको उसके लिए कैलकुलेशंस करना होंगी। जैसे आप जानना चाहते हैं कि इंडस्ट्री लगाना कहाँ सही होगा, तो आपको उसके लिए कैलकुलेशन करना होगी कि मैक्सिमम प्रॉफिट कहाँ पर होगा। उसके लिए आपको कोई सिद्धांत, कोई मॉडल डेवलप करना होगा। और जब आप ये कह देते हैं दुनिया विचारों का परिणाम है, तो ऐसा कोई मॉडल डेवलप करना संभव नहीं हो पाएगा, क्योंकि विचार तो सबके अलग-अलग होंगे, तो सबके लिए अलग-अलग मॉडल नहीं बनाया जा सकता। तो अब ऐसे में जो प्रत्यक्षवादी हैं उन्होंने कहा कि देखिए ये आ, जो हमारी दुनिया है इसको आप छू सकते हैं, इसको आप अनुभव कर सकते हैं, इसको आप महसूस कर सकते हैं, यानी ये जो बहुत ही एक स्पिरिचुअल रूप दिया जा रहा था उसको नकार दिया प्रत्यक्षवादियों ने। जैसे आप एक पर्वत के पास खड़े हैं, आप पर्वत को छू के देख लीजिए, जो कैलकुलेशन है वो कैलकुलेशन कर लीजिए, आपको पर्वत की हाइट पता चल जाएगी। आप पर्वत के बारे में जो भी जानकारी चाहते हैं अपनी इंद्रियों से, हाथ से, आंख से, कान से, आप सारी जानकारियां इकट्ठी कर सकते हैं। तो यानी इसीलिए देखिए प्रत्यक्षवाद को अनुभववाद भी कहा जाता है, यानी कि आप ऑब्जर्व करके, आप अनुभव करके चीजों का पता लगा सकते हैं। अच्छा देखिए प्रत्यक्षवाद की जो विचारधारा थी ये आदर्शवाद की विरोधी थी और अध्ययन की निगमनात्मक विधि को लेकर चलती थी। आगमनात्मक और निगमनात्मक विधियों को एक अलग क्लास में मैं आपको अलग से बता दूंगा। अभी के लिए आप याद रखिए कि ये निगमनात्मक विधि को लेकर चलती थी, यानी कि सिद्धांत एक बनाया और उस सिद्धांत को पूरे विश्व में लागू किया। तो जो आ, काम्टे थे, जो कि प्रत्यक्षवादी विचारधारा के एक प्रबल समर्थक थे, इन्होंने तत्व मीमांसा, जब मैं तत्व मीमांसा कहूं तो इसको याद रखिए आदर्शवाद की बात हो रही है। तो इन्होंने जो आदर्शवाद में तत्व मीमांसा की बात कही गई थी उसको काम्टे ने दो कारण से खारिज किया। एक तो इसका वास्तविकता में कोई आधार नहीं है और दूसरा व्यवहारिक प्रश्नों की तुलना में ये जो भावनात्मक प्रश्न है उससे ज्यादा जुड़ी थी। देखिए जब आप कहते हैं विश्व विचारों का परिणाम है तो ये भावनात्मक मुद्दा ज्यादा हो जाता है और भूगोल क्या चाहती है, व्यवहारिक जो प्रश्न है उनका समाधान करने का लक्ष्य भूगोल रखती है। तो इन दो कारणों से काम्टे ने इसे नकार दिया। क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन मात्रात्मक क्रांति का दार्शनिक आधार है? अब आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी आंसर देने में कि आ, जो दूसरा ऑप्शन है प्रत्यक्षवाद, वो मात्रात्मक क्रांति का दार्शनिक आधार था। देखिए कुछ और चीजें देख लेते हैं, जैसे एक विलियम बैंग हो गए ज्योग्राफर, इन्होंने बुक लिखी थ्योरेटिकल Geography. इसमें इन्होंने भूगोल को स्थानिक संबंधों के विज्ञान, याद रखिए आ, भले ही आप बुक का नाम मत याद रखिए, विलियम बैंग का नाम ना याद रखिए, लेकिन ये याद रखिए कि जो मात्रात्मक क्रांति को मानने वाले थे, जो प्रत्यक्षवादी थे, वो भूगोल को स्थानिक संबंधों के विज्ञान और ज्यामिति को स्थान के विज्ञान के रूप में वर्णित करते थे। यानी कि आ, आ, जो हमारा आ, भूगोल है वो कैसा है विज्ञान, अलग-अलग स्थानों के बीच के संबंधों को बताने वाला। एक जगह मान लीजिए स्टील है, दूसरी जगह मान लीजिए मशीनरी बनती है, तो इनके बीच में कैसा इंटर रिलेशन डेवलप होगा, कैसे ये आपस में जुड़े होंगे, इस तरह के स्थानिक संबंधों को बताने वाला आ, आ, को एक्सप्लेन करने वाला विज्ञान भूगोल को माना किन्होंने, प्रत्यक्षवादियों ने, और ज्यामिति को स्थान का विज्ञान माना। यानी कि एक स्थान का जो आप स्टडी करेंगे कैसे करेंगे, ज्योमेट्री के द्वारा, जो आज जीआईएस और इन तरह की चीजों में बदल गया है। पीटर हैगेट की एक बुक है locational analysis in human geography, पूछी जा सकती है, आपको याद रखना है। पीटर हैगेट ने लिखी locational analysis in human geography, क्योंकि इसको मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है। इसकी वजह से जो क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन है, मात्रात्मक क्रांति है, उसको बल मिला था। फिर रिचर्ड जे चोरले पहले भूगोलवेत्ता थे जिन्होंने भूगोल में सामान्य प्रणाली सिद्धांत का परिचय दिया। उनका जो पेपर था, देखिए पेपर क्या होता है, जो रिसर्च पेपर आ, लिखे जाते हैं, जो शोध के लेकर के पत्र आ, आ, प्र, आ, प्रकाशित किए जाते हैं, तो इनका एक पत्र था, एक शोध पत्र था geomorphology and general system theory. इसको इन्होंने तंत्र विश्लेषण के रूप में विकसित किया गया, यानी कि तंत्र विश्लेषण के बारे में इन्होंने अपने पेपर में बताया। तो तंत्र विश्लेषण को आगे हम लोग काफी डिटेल में पढ़ेंगे। अब देखिए हम लोग समझेंगे भूगोल में उपयोगितावाद। देखिए जब मात्रात्मक क्रांति के आधार पर डेवलपमेंट किया जा रहा था तो मनुष्य को आर्थिक प्राणी मान लिया गया, यानी कि मनुष्य के जितने भी डिसीजन होते हैं वो लाभ के लिए होते हैं। अब ऐसे में आपसे पूछा जाता है एक इंडस्ट्री कहाँ लगना चाहिए, आप कहेंगे जहाँ पर सबसे ज्यादा लाभ हो। लेकिन क्या एक ये दृष्टिकोण नहीं सही है कि इंडस्ट्री वहाँ पर लगना चाहिए जहाँ पर लोगों की, लोगों को रोजगार की जरूरत हो? अब अगर आपका दृष्टिकोण इस तरह का हो जाता है कि मान लीजिए कहीं पे अपराध की समस्या बहुत ज्यादा है, और आप निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि अपराध इसलिए बहुत ज्यादा है क्योंकि यहाँ पर लोगों के पास रोजगार नहीं है, तो वहां पर रोजगार की व्यवस्था करना क्या ये एक सही तरीका नहीं होगा? तो इसी तरह के जो प्रश्न थे वो मात्रात्मक क्रांति के विरोध में उठने लगे, क्योंकि मात्रात्मक क्रांति के मॉडल कहाँ पे इंडस्ट्री लगवाते थे, जहां सबसे ज्यादा लाभ हो। तो ऐसे में मात्रात्मक क्रांति की जो विचारधारा है उसमें कुछ कुछ सुधार की मांग उठने लगी और ये जो उपयोगितावाद की विचारधारा है ये कहीं ना कहीं प्रत्यक्षवादी जो विचारधारा थी, जो मात्रात्मक क्रांति को जिसने जन्म दिया था, उसमें एक सुधार करने वाली विचारधारा है। देखिए, उपयोगितावाद ने आ, जो भूगोल में सांख्यिकी के तरीकों का, गणित का उपयोग हो रहा था, नियम मॉडल का उपयोग हो रहा था, उसका विरोध नहीं किया। इसने कहा लेकिन जो साथ में मनुष्य का दृष्टिकोण है, मनुष्य का धर्म है, आस्था है, मनुष्य की समस्याएं हैं, उसको भी आप साथ में लेके चलिए, जिससे कि जो भूगोल है वो व्यवहारिक रहे, लोगों के काम की रहे। ऐसा ना हो कि भूगोल जो सॉल्यूशन निकाल रही है वो लोगों के किसी काम ही ना आए। तो थ्योरी में आप इसी बात को देख लेते हैं। उपयोगितावाद प्रत्यक्षवाद का एक संशोधित रूप है। जैसा कि मैंने कहा, प्रत्यक्षवाद में सुधार करके उपयोगितावाद सामने आया। प्रत्यक्षवाद की तरह उपयोगितावाद का दर्शन भी वैज्ञानिक, वैज्ञानिक पद्धति के उपयोग की वकालत करता है। फर्क केवल इतना है कि ये आंदोलन मानवीय समस्याओं का समाधान खोजने की कोशिश करता है। तो साइंस का उपयोग करिए, लेकिन किस, आ, किस लिए? मनुष्य की समस्याओं का समाधान खोजने के लिए। उपयोगितावाद के प्रस्तावक समाज की व्यवहारिक समस्याओं को हल करने और भौगोलिक वास्तविकता का पता लगाने के लिए मूल्य आधारित वैज्ञानिक पद्धति का उपयोग करते हैं। यानी कि जो आप भौगोलिक वास्तविकता का पता लगा रहे हैं, समस्याओं का हल ढूंढ रहे हैं, उसमें जो मनुष्य की वैल्यूज हैं, जो मनुष्य का दृष्टिकोण, मान्यता वगैरह है, उसको भी स्थान देते हुए रिसर्च करिए। किसी भी प्रॉब्लम की खोज कैसे करेंगे? मनुष्य की भावनाओं, मनुष्य की जो वैल्यूज हैं, उनको स्थान देते हुए आप वैज्ञानिक पद्धतियों का उपयोग करते हुए समस्या का हल निकालेंगे। गृह युद्ध के बाद अमेरिका में प्रगतिवाद का विकास हुआ और दूसरे विश्व युद्ध तक बौद्धिक और सामाजिक परिवर्तन हुए। इसके बाद पश्चिमी यूरोपीय देशों में भी यह फैला, वहां पर भी इसके समर्थक मिलते हैं। और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको नहीं भूलना है, जो इसका पीडीएफ होगा उसमें मैं इसको कलर दूसरे कलर से कर दूंगा, कि भूगोल में उपयोगितावाद ने व्यवहारिक भूगोल के विकास को प्रेरित किया। यानी जो अप्लाइड Geography विकसित हुई वो उपयोगितावाद, जिसको इंग्लिश में प्राग्मेटिज्म कहते हैं, आ, इसकी वजह से हुई। अच्छा, उपयोगितावाद और प्रगतिवाद दोनों एक ही चीज है, प्राग्मेटिज्म।
अब देखिए बात करते हैं भूगोल में मानवतावाद की। तो हम लोगों ने देखा क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन यानी मात्रात्मक क्रांति के तरीकों का बहुत ज्यादा विरोध हो रहा था, क्योंकि मनुष्य की गरीबी जैसी समस्याओं का समाधान क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन के तरीके नहीं कर पा रहे थे। तो ऐसे में भूगोल में मानवतावाद की विचारधारा को बल मिला। ये जो मानवतावाद की विचारधारा है, इसकी सबसे मुख्य बात है, ये कहती है फॉर्मूला और सब कुछ साइड में रखिए, मुख्य बात आती है मनुष्य की, यानी केंद्र में कौन होना चाहिए, मनुष्य होना चाहिए। मनुष्य का विचार, आस्था, उसकी भावनाएं, उसकी समस्याएं, ये केंद्र होना चाहिए भूगोल का, ना कि कोई मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट, कोई सांख्यिकी का तरीका। तो कुल मिलाकर के इन्होंने मनुष्य की समस्याओं को केंद्र में रखा। अब देखिए भूगोल में जो मानवतावाद है इसका अर्थ क्या है। देखिए हम लोग प्रकृति के साथ लगातार अंतरक्रिया कर रहे हैं, यानी कि आप मान लीजिए कोई कृषक है तो वो खेत में जाता है, कोई अपने वर्क पे जाता है, यानी कि कोई ट्रांसपोर्टेशन का साधन लेता है, तो हम लोग अलग-अलग तरह से प्रकृति के साथ अंतरक्रिया करते हैं। अब इसमें क्या है कि ये जो हम प्रकृति के साथ जुड़े हुए हैं, यहाँ पर केवल हम फिजिकल यानी शरीर के माध्यम से ही नहीं जुड़े हैं, बल्कि भावनाओं से भी जुड़े हैं। जैसे कि एक समुदाय है मान लीजिए जो अपने वृक्षों को बिल्कुल नहीं काटता है, कुछ भी हो जाए वो वृक्ष नहीं काटेगा। दूसरा समुदाय है वो लाभ के लिए वृक्षों को काटने में कोई परहेज नहीं करता है। तो यानी कि जो मनुष्य की भावनाएं हैं वो प्रभावित कर रही हैं कि मनुष्य प्रकृति के साथ कैसा संबंध स्थापित करेगा, पेड़ काटेगा या नहीं काटेगा। हमारे यहाँ नदियों को एक लंबे समय तक माँ का दर्जा दिया गया, पवित्र नदी का दर्जा दिया गया, और इसकी वजह से क्या हुआ कि नदियों में शुद्धता बनी रही। जब हमारे यहाँ भी पूंजीवादी विचारधारा आई, लाभ अधिकतम करने के लिए काम होने लगा, तो इन चीजों में आप देखते हैं कि समस्याएं उत्पन्न हो गई। यानी कि जो मनुष्य की भावनाएं, मनुष्य के विचार हैं, वो हमारी प्रकृति के साथ हम किस तरह का संबंध स्थापित करेंगे, इस पर बहुत ज्यादा प्रभाव रखते हैं। तो इन्हीं चीजों का अध्ययन मानवतावाद के तहत किया जाता है कि मनुष्य और प्रकृति के बीच में कैसे संबंध हैं, और उन संबंधों में भी भावनाओं का भी अध्ययन होता है। केवल ऐसा नहीं है कि सांख्यिकी के आधार पर अध्ययन हो गया, गणित के आधार पे, बल्कि मनुष्य की भावनाओं वगैरह का अध्ययन करने के लिए, जैसे कि इंटरव्यू का तरीका हो गया, यानी आप प्रकृति के बारे में क्या सोचते हैं, डिस्कशन हो गया, इन तरीकों का भी उपयोग किया जाता है। तो देखिए मानवतावादी भूगोल केवल ज्ञान नहीं है, बल्कि यह मानवीय जगत के बारे में बोध कराने का साधन है। यानी ये मनुष्य जगत को कैसे देखता है, इसको समझाने का एक साधन भी है मानवतावाद। मानव की प्रकृति अथवा संसाधनों के साथ यहाँ पर कुल मिलाकर वही बात कही गई है जो मैंने आपको समझाई कि मनुष्य प्रकृति के साथ कैसे अंतरक्रिया करती है, करता है, उसके भावनाएं, उसके विचार क्या है प्रकृति के बारे में, इन सभी चीजों का अध्ययन मानवतावाद में होता है। तो मानवतावादी भूगोल का विकास मात्रात्मक क्रांति की प्रतिक्रिया के रूप में सामने आया।
यानी कि मात्रात्मक क्रांति के विरोध में ये आई। ये सोच मशीन नुमा मॉडलों और स्थानिक विज्ञान के गणितीय और सांख्यिकीय विधियों की प्रतिक्रिया के रूप में सामने आई। याद रखिए, मॉडल का विरोध करती है जो आपका स्पेशल साइंस है, जो अभी पिछली स्लाइड्स में मैंने आपको पढ़ाया था, जो स्थानिक विज्ञान है, जिसमें कि स्थानों के बीच के रिलेशन ढूंढने जाते हैं। मैंने आपको मशीनरी और स्टील का उदाहरण दिया था। इस स्थानिक विज्ञान का भी विरोध करती है और सांख्यिकी विधियों का जो भूगोल में उपयोग होता है उसका भी विरोध करती है। कारण वही है कि भावनाएं वगैरह शामिल नहीं हो पाती हैं इन सभी चीजों में। ईफू तुआन, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट नाम है, ये आपको नहीं भूलना। मानवतावादी भूगोलवेत्ता ईफू तुआन है, जिसने इसको एक तरह से मानवतावाद को भूगोल में इंट्रोड्यूस किया। तो आप कह सकते हैं कि मानवतावाद का जो विचारधारा है उसको भूगोल में कौन लाया, क्वेश्चन आता है तो आप कहेंगे ईफू तुआन। तो उसने जनजीवन में मानवतावादी सोच को व्यक्ति और वातावरण के संबंधों में महत्वपूर्ण माना। तो ईफू तुआन ने क्या कहा कि जो मानवतावादी सोच है उसके आधार पे हमें मनुष्य और प्रकृति के रिलेशन का अध्ययन करना चाहिए। और ये विचारधारा सबसे खास बात है कि मनुष्य को मशीन के रूप में नहीं देखती है। और जाहिर सी बात है पॉजिटिविज्म की आलोचना इस विचारधारा मानवतावाद के अंतर्गत की गई। क्वेश्चन देखिए, भूगोल में ह्यूमनिस्टिक स्कूल की स्थापना किसने की थी? आंसर हो गया तुआन। ईफू तुआन पूरा नाम, तुआन लिख के आता है तो भी वही। कुछ देखिए फैक्ट याद रखिए, एक विधि है भूगोल में, मानवतावादी भूगोल में हर्मन्यूटिक्स। हर्मन्यूटिक्स क्या है? पृथ्वी की सतह की घटनाओं एवं दृश्य वस्तुओं को साहित्य, कला वगैरह के द्वारा समझना। यानी कि हमारी मान लीजिए एग्रीकल्चर का एक विशेष पैटर्न दिख रहा है, हमारे यहाँ किस तरह की एग्रीकल्चर होती है, तो इसको समझने के लिए जब हमारे साहित्य को भी देखा जाए जिससे कि हमारी भावनाएं समझी जाए प्रकृति के प्रति, तो जब साहित्य, कला वगैरह का अध्ययन करके पृथ्वी की सतह की घटनाओं को समझने की कोशिश होती है तो इसको कहते हैं हर्मन्यूटिक्स। दूसरी बात आती है, अगर आ जाता है क्वेश्चन की ऐसे भूगोल में कौन सी विधि है जिसमें भौगोलिक शोध के लिए प्रेक्षण, सामूहिक संवाद और साक्षात्कार इत्यादि का उपयोग होता है, तो आंसर क्या होगा? मानवतावाद में इन सभी चीजों का यूज होता है। एक शब्द है टोपोहिला शब्द, तो इसको ट्वान ने मनुष्य और स्थान के गहरे संबंध को दिखाने के लिए बनाया था। टोपो, टोपोहिला शब्द किसने बनाया? ट्वान ने बनाया। क्यों बनाया? मनुष्य और स्थान के बीच के जो गहरे संबंध हैं उनको एक्सप्लेन करने के लिए। एक क्वेश्चन देखिए, मानवतावादी भूगोल की निम्न में से कौन सी मूल संकल्पना है? विकास एवं जीवन की गुणवत्ता, स्थानिक अवस्थिति, तो ज्यादा नीचे जाने की आपको जरूरत ही नहीं है, जाहिर सी बात है। विकास और जीवन की गुणवत्ता, मानवतावादी सोच मनुष्य को केंद्र में रखती है। मनुष्य के जीवन की गुणवत्ता अच्छी होना चाहिए, चाहे वो स्पेशल साइंस का यूज करो या आप कुछ भी करो। ये लोग कहते हैं कि जीवन की गुणवत्ता को अच्छा करना ये हमारा मानवतावादी भूगोल का केंद्र होगा।
अच्छा देखिए, मानवतावादी भूगोल की एक थीम प्रस्तुत की थी तुआन ने। तुआन ने ही मानवतावादी भूगोल को स्थापित भी किया और इसकी थीम में पांच चीजें हैं। एक तो इन्होंने निजी भूगोल की बात की, मेंटल मैप। देखिए, आप कई सारे स्थान हैं, आप अमेरिका कहीं नहीं गए हैं, लेकिन वहां की संस्कृति के बारे में आपके माइंड में एक मैप बना हुआ है, वहां के डेवलपमेंट के बारे में आपकी माइंड में एक मैप बना हुआ है। यानी कि अमेरिका को आप एक अलग तरीके से देखते हैं, और जो मान लीजिए भारतीय व्यक्ति अमेरिका में रहता है, हो सकता है वो अमेरिका को बिल्कुल अलग तरह से देखता हो। यानी कि हर किसी स्थान के बारे में अलग-अलग लोगों का अपना-अपना मैप होता है, जिसको मेंटल मैप कहते हैं। दूसरी बात, इलाका और स्थान, यानी कि लोगों के अपने स्थान के साथ जहां वो रहते हैं इमोशनल जो संबंध होते हैं उसका अध्ययन करना भी मानवतावादी भूगोल की एक थीम मानी गई। भीड़ और एकांत, कुछ जगहों पे देखिए बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ होती है क्योंकि शायद संसाधन वहां पे हैं इसलिए ज्यादा लोग रह रहे हैं, कहीं कहीं पे एकांत होता है। तो जहां पर एकांत है वहां पर मनुष्य की क्या विचार होते हैं आ, अपनी भूमि के बारे में, प्रकृति के बारे में, जहां पर बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ है वहां पर मनुष्य के क्या विचार होते हैं, इस चीज का अध्ययन भी आ, मानवतावादी भूगोल की विषय वस्तु है। इसके साथ ही विषय वस्तु है कि मानवतावादी भूगोल में क्या-क्या पढ़ा जाना चाहिए। इसके साथ ही जीविका एवं अर्थनीति, यानी कि लोग अपनी जीविका कैसे कमा रहे हैं, और मानवतावादी भूगोल ने इस बात का विरोध किया कि आप आर्थिक लाभ के लिए हथियार जैसी चीजों का उत्पादन करें, क्योंकि मानवतावादी है तो जाहिर सी बात है हथियार जैसी चीजों का विरोध करेगी। और आखिरी चीज आ जाती है धर्म, यानी कि मानवतावादी भूगोल जो आ, हमारे आ, समाज में आ, उपलब्ध संसाधन है, जैसे आप भारत में रहते हैं तो भारत में जो संसाधन है इसके ऊपर धार्मिक संरचना का क्या प्रभाव है, किस धर्म के लोगों में या किस जाति भी कह सकते हैं, किस जाति के लोगों के पास कितने संसाधन उपलब्ध हैं, इन चीजों को देखना। अमेरिका में देखेंगे तो श्वेत अश्वेत, श्वेत के पास कितने संसाधन है, अश्वेत के पास कितने संसाधन हैं, इन सभी को देखना, ये भी मानवतावादी भूगोल की विषय वस्तु का हिस्सा है। अब देखिए अंत में मानवतावादी भूगोल के और कौन-कौन से ज्योग्राफर हैं जिनका नाम याद रखना है। देखिए इसको जो फेवरे है या जिसको फेवर भी लिखा रहता है, फेवरे भी लिखा रहता है, तो फेवरे और विडाल डी ला ब्लाश ने काफी सपोर्ट किया था, फेवरे ने इसको काफी फेमस किया था। इसके साथ ही कार्ल सायर है, हार्टशोर्न है, किर्क है, तुआन है, तुआन का नाम तो हम लोग देख ही चुके हैं। ये वो सभी ज्योग्राफर हैं जो मानवतावाद से संबंधित हैं। और इसको देखिए ऐसा मत समझिएगा कि बस मैंने आपको पढ़ाने के लिए पढ़ा दिया, ये इंपॉर्टेंट है। आपके क्वेश्चन पेपर्स में देखता रहता हूं और यहां से कई बार क्वेश्चन आया है कि निम्न में से कौन सा मानवतावादी भूगोलवेत्ता है या नहीं है। अच्छा, जॉन राइट ने 1947 में भौगोलिक ज्ञान को जियोसॉफी अर्थात समस्त मानवों के मानस का संग्रह बताया। तो जियोसॉफी का अर्थ क्या है? समस्त विश्व के जितने मानव हैं उनके माइंड में जो विश्व के बारे में ज्ञान है उसको अगर एक साथ ले आए तो उसको जियोसॉफी कहेंगे। और ये वर्ड किसने बनाया? जॉन राइट ने बनाया।
अच्छा, इसका अगर एक निगेटिव पॉइंट देखें मानवतावाद का, तो इसमें व्यक्तिनिष्ठता बहुत ज्यादा है। व्यक्तिनिष्ठता मतलब आप जब इंटरव्यू ले रहे हैं, किसी का आप इंटरव्यू ले रहे हैं ये समझने के लिए कि वो अपनी प्रकृति को किस तरह से देखता है, ऐसे में आप जो सोचते हैं वो भी तो इंटरव्यू का हिस्सा हो जाएगा। आप अनबायस्ड कैसे रह पाएंगे? आपका मान लीजिए एक अपना विचार है प्रकृति के बारे में और आप उस विचार से प्रकृति को देखते हैं। अब जैसे ही सामने वाला उससे विरोध का कोई विचार कहेगा तो आपको वो गलत लगेगा, यानी आपकी जो विचारधारा है वो इंटरव्यू को प्रभावित कर देगी। तो क्या है, व्यक्तिनिष्ठता है। अलग-अलग लोग आ, समान परिस्थिति को अलग-अलग तरह से देखेंगे। चार लोगों ने समान, मान लीजिए एक समुदाय है, कोई जनजाति है, उसका चार अलग-अलग लोगों ने इंटरव्यू लिया, चारों लोग अलग-अलग निष्कर्ष पे पहुंचे। क्यों? क्योंकि चारों की विचारधारा अलग-अलग है। तो इसे कहते हैं व्यक्तिनिष्ठता। अब देखिए हम लोग समझेंगे फंक्शनलिज्म इन Geography, यानी भूगोल में कार्यात्मकवाद की विचारधारा। देखिए जो कार्यात्मकवाद है इसको प्रकार्यवाद भी कहते हैं। आसान शब्दों में प्रकार्यवाद का संबंध समाज के व्यवसायों और कार्यों के विश्लेषण से है। आप समाज में रहते हैं तो समाज में अलग-अलग तरह के काम धंधे हो रहे हैं, उद्योग है, कृषि है, और उसके बाद लोगों के अलग-अलग काम है, जैसे कोई मजदूर है तो कोई कृषक है तो कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है। इन सभी चीजों की यानी लोगों के कार्य और व्यवसायों की एनालिसिस करना प्रकार्यवाद या कार्यात्मकवाद का उद्देश्य है। देखिए ये जो हमारा कार्यात्मकवाद है ये दुनिया को आपस में जुड़े हुए एक तंत्र के रूप में देखता है, एक प्रणालियों का एक समूह, अंतर्निर्भर प्रणालियों का। कैसे, थोड़ा सा समझा देता हूं। देखिए तीन कंट्री मान लीजिए, अमेरिका हो गया, चाइना हो गया, इंडिया हो गया। अमेरिका में क्या है, एप्पल नाम की एक कंपनी है, यानी कि ये एप्पल कंपनी कहाँ रजिस्टर्ड है, अमेरिका में। ये अपने फोन्स का निर्माण कहाँ करती है, मैन्युफैक्चरिंग कहाँ करती है, चाइना में। टेक्नोलॉजी कहाँ डेवलप हो रही है इसकी, अमेरिका में। फोन कहाँ बन रहे हैं, चाइना में। बिक कहाँ रहे हैं आकर के, इंडिया में। इतना ही नहीं, इसके साथ ही इंडिया में इसका एक कस्टमर केयर सेंटर भी है, यानी कि इसका जो कस्टमर केयर का काम है वो कौन देख रहा है, इंडिया की कोई कंपनी देख रही है। तो यानी कि अमेरिका जो है इंडिया से भी संबंधित हो गया। तो इस तरह से आप क्या देख रहे हैं कि यहां पर जितने भी कंट्री आपको दिख रहे हैं सब एक दूसरे से जुड़े हैं। और जब आप और ज्यादा डिटेल में जाएंगे तो आप देखेंगे एक्चुअल में अलग-अलग इंडस्ट्रीज की वजह से पूरा विश्व ही आपस में जुड़ा है। कोई कोयला बेच रहा है तो कोई को देश कोयला खरीद रहा है, और उसी कोयले का इस्तेमाल करके मान लीजिए स्टील को बना रहा है तो फिर वो स्टील पूरे विश्व में बेच रहा है। फिर उसी स्टील का इस्तेमाल करके कोई देश मान लीजिए कि मशीनें बना रहा है तो वही मशीनें पूरे विश्व में बिक रही हैं। और फिर उन्हीं मशीनों का यूज करके कोई देश कपड़ा बना रहा है तो वही कपड़ा अपना पूरे विश्व में बेच रहा है। तो अलग-अलग देश अलग-अलग काम कर रहे हैं और सब आपस में जुड़े हुए हैं। तो विश्व क्या है, परस्पर निर्भर प्रणालियों का एक समूह हो गया, ऐसा कार्यात्मकवाद मानता है।
और देखिए, जो मनुष्य की ये सामूहिक क्रियाएं हैं इन्हें लगातार दोहराया जा सकता है और इनका पूर्वानुमान भी लगाया जा सकता है। जैसे कि आपको पता होता है पहले से कि मान लीजिए आने वाला जो वर्ष है उसमें भारत कितना कपड़े का निर्यात करेगा, भारत को कितना कोयले का आयात करना होगा। यानी कि ये जो अंतर्निर्भर ढांचा है, एक बार अगर आप इसको समझ लेते हैं तो आप आसानी से प्रेडिक्शन लगा सकते हैं कि आगे क्या होने वाला है। इसीलिए हमारे जो वैज्ञानिक हैं वो बता देते हैं कि इतने वर्षों में पेट्रोलियम समाप्त हो जाएगा, क्योंकि ये विश्व तंत्र जिस तरह से काम कर रहा है उसके हिसाब से वो आसानी से अंदाजा लगा लेते हैं कि आने वाले 40 वर्षों में, 50 वर्षों में कितना पेट्रोलियम यूज किया जाएगा। अब देखिए, कार्यात्मकवाद में एक तो मैंने आपको बता ही दिया कि ये विश्व को अंतर संबंधित मानता है। दूसरी चीज ये है कि ये मानता है कि जो विश्व है एक संतुलन की अवस्था में है, यानी कि या कह लीजिए जो सामाजिक व्यवस्थाएं होती हैं वो संतुलन की अवस्था में होती हैं। एक उदाहरण फिर से देख लीजिए, ये हमारा एक शहर है, एक बड़ा सा सिटी है, इसके पास में क्या है, एक ये मान लीजिए विलेज है। सिटी में क्या है, विलेज से लोग आते हैं रोज काम धंधे के लिए। इसके साथ ही विलेज में जो आप कह लीजिए गेहूं है, चावल है, जिन चीजों का उत्पादन होता है वो भी सिटी में बिकता है। और इसके बदले में सिटी से जो है मान लीजिए फर्नीचर है, इस तरह की चीजें हैं, वो गांव में जाती रहती हैं। तो यहाँ पर जो सभी समाज हैं, चाहे वो शहर का समाज हो चाहे गांव का समाज हो, वो एक संतुलन की अवस्था में है, एक दूसरे की जरूरतों को पूरा कर रहे हैं। ये भी कार्यात्मकवाद में माना जाता है। ये इसका कुछ कॉन्सेप्ट हो गया। अच्छा, इससे संबंधित जो सबसे इंपॉर्टेंट भूगोलवेत्ता वो है जीन ब्रून्स। अगर क्वेश्चन आएगा कार्यात्मकवाद से संबंधित भूगोलवेत्ता निम्न में से कौन सा है, आप आंसर लगा देंगे जीन ब्रून्स। अच्छा, एक चीज और आ सकती है कि आ, वो कौन सी विचारधारा है जिसमें कि आ, किसी प्रदेश को यानी किसी रीजन को एक जीव के रूप में माना जाता है जो कि अपने भागों के योग से अधिक है। अभी आपको नहीं क्लियर हुआ होगा, देखिए क्या कहा जा रहा है कि एक प्रदेश है, मान लीजिए, प्रदेश का मतलब पहले भी आपको बताया, कोई ऐसा क्षेत्र जिसमें एक विशेषता एक पूरे क्षेत्र में पाई जाती है, जैसे पूरे क्षेत्र की जलवायु एक जैसी है, एक जैसी कृषि होती है, कोई भी एक समानता। तो अब ये जो प्रदेश है हमारा, इसमें बहुत सारी एक्टिविटीज हो रही होंगी, जैसे कृषि हो रही होगी, यहाँ पर एक समाज होगा जहां पर शिक्षा का काम चल रहा होगा, यहाँ पर स्वास्थ्य का काम चल रहा होगा, यहाँ पर पार्क होगा जहां पर लोग मनोरंजन करने जाते होंगे। तो एक प्रदेश के इस तरह से बहुत सारे अंग हो गए, लेकिन ये प्रदेश क्या केवल अपने अंगों का योग है, इससे कहीं कुछ ज्यादा। जैसे कि हमारे शरीर में देखिए कितने सारे अंग हैं, हमारे शरीर में लीवर है, किडनीज है, हार्ट है, लेकिन अगर हमसे पूछा जाए कि हमारा शरीर क्या केवल इनका योग है, तो हम कहेंगे नहीं, हम इससे कुछ ज्यादा हैं। हमारे जो विचार हैं या कह लीजिए जो हमारी एक पूरी पर्सनालिटी बनती है, उसकी वजह से हम केवल अंगों का योग भर नहीं है बल्कि उससे कुछ ज्यादा है। वही बात प्रदेश के बारे में कही जाती है कि प्रदेश एक ऐसा जीव है जो अपने अलग-अलग भागों के योग से कुछ ज्यादा है।
अच्छा, ये कार्यात्मकवाद की विचारधारा वर्तमान में काफी फेमस भी है। नगरों को उनके कार्यों के संदर्भ में देखा जाता है, जैसे कि बॉम्बे हो गया, टाटा नगर हो गया, गुलमर्ग हो गया, इनको इनके कार्यों के द्वारा पहचाना जाता है। आप गुलमर्ग का नाम सुनते हैं तो आपके दिमाग में पर्यटन आता है, टाटा नगर का नाम सुनते हैं तो आपके दिमाग में लौह इस्पात के कारखाने आ जाते हैं। यानी कि आज नगरों को उनके कार्यों के आधार पर देखा जा रहा है। अच्छा, किसी भी नगर के दो तरह के काम होते हैं, एक तो जो सामने दिख रहे हैं, जैसे कि गुलमर्ग का काम हो गया पर्यटन का। दूसरा होता है जो गुप्त कार्य है। गुप्त का मतलब होता है जो ऐसा नहीं है जो छिपाए गए हैं, मतलब जो आपको सामने से दिख नहीं रहे हैं। जैसे कि गुलमर्ग में बच्चे पढ़ने भी जाते होंगे, वहां की एक सोसाइटी होगी जो आपस में बातचीत करती होगी, तो ये उस शहर के गुप्त कार्य हो गए। अब बेंगलोर है, बेंगलोर में अगर आपको सामने क्या कार्य दिख रहा है, IT industry का काम दिख रहा है। गुप्त कार्य क्या है, जो वहां पर इंजीनियर्स आपस में बात करते होंगे, उससे जो टेक्नोलॉजी एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंच जाती होगी, ये क्या है, ये गुप्त कार्य हो गया। तो ये आपका भूगोल में कार्यात्मकवाद का विचार हो गया। अब देखिए, एक अन्य विचारधारा को हम लोग शॉर्ट में देखेंगे, जो है अस्तित्ववाद की विचारधारा। तो देखिए, अस्तित्ववादियों ने यह माना कि विश्व में जो घटनाएं होती हैं उसमें व्यक्ति की व्यक्तिगत स्वतंत्रता, व्यक्तिगत निर्णय, व्यक्तिगत प्रतिबद्धता, यानी कि व्यक्ति किस चीज पे कमिटेड है, लाभ पे कमिटेड है, प्रकृति के संरक्षण पे कमिटेड है, इन सब का बहुत ज्यादा योगदान होता है। तो क्योंकि मनुष्य के जो व्यक्तिगत निर्णय है, यानी मनुष्य जो इंडिविजुअल लेवल पे कर रहा है, उसका प्रकृति पर बहुत ज्यादा प्रभाव है, इसलिए हमें जो मनुष्य है उसके ऊपर फोकस करना होगा। तो इन्होंने कहीं ना कहीं जो मात्रात्मक तकनीकें थीं, जो वस्तुनिष्ठ तरीके थे, ऑब्जेक्टिव साधन थे, ऑब्जेक्टिव साधन क्या होते हैं, फॉर्मूले हो गए मैथ के, सांख्यिकी हो गई, इन सब का अस्तित्ववादियों ने विरोध किया। नियतिवादी जो तरीके थे उनका भी इन्होंने विरोध किया और उसकी जगह इन्होंने मनुष्य पर फोकस करने के लिए भूगोल में जोर दिया। तो अस्तित्ववाद का पहला सिद्धांत है, दुनिया में एक बार आने के बाद मनुष्य जो कुछ भी करता है उसके लिए वो स्वयं जिम्मेदार है। यानी कि मनुष्य जो प्रकृति में जो भी चीजें दिख रही हैं वो मनुष्य के निर्णय का परिणाम है और इसलिए मनुष्य के ऊपर फोकस करिए। दूसरी विचारधारा है रेडिकलिज्म यानी अतिवाद। इसके ऊपर काफी क्वेश्चन आते हैं, खासकर एक एंटीपोड पत्रिका इससे जुड़ी हुई है जिस पर आ, हर बार लगभग एक क्वेश्चन आ जाता है। तो देखिए, अतिवादी विचारधारा कैसे आई, एक तो इसका ईयर जरूर याद रखिए, 1970 में आई। देखिए क्या है कि 1970 आते आते विकासशील और अविकसित दोनों तरह के देशों में बहुत सारी नई नई समस्याएं सामने आने लगी। जैसे कि एक समस्या अगर हम लोग कहें तो जो मलिन बस्तियां हैं, मलिन बस्तियां जिसको हम लोग झुग्गी झोपड़ी कहते हैं, स्लम कहते हैं, ये स्लम की समस्या तेजी से आई। जैसे कि अमेरिका में एक समुदाय ऐसा था जो अश्वेत वगैरह थे, वो स्लम एरिया में रहने को मजबूर थे और दूसरे समुदाय ऐसे थे जो बहुमंजिला इमारतों में रह रहे थे। तो यानी कि एक असमानता की स्थिति को महसूस किया गया और ये देखा गया जो अभी के तरीके हैं, जैसा कि मैंने क्लास के शुरू में भी आपको बताया कि मात्रात्मक क्रांति के जो तरीके थे वो गरीबी, भुखमरी जैसी समस्याओं का समाधान करने में पूरी तरह से विफल थे, क्योंकि इनकी कमी क्या थी, ये लाभ के लिए कार्य कर रहे थे। तो ऐसे में वेलफेयर जो है, मनुष्य का कल्याण जो है, वो पीछे छूट रहा था। तो तीन अगर मुख्य हम लोग कहें कि कौन सी घटनाएं थी जिसकी वजह से ये आ, अतिवाद की विचारधारा भूगोल में आ, सामने आई, तो पहला था 1970 का वियतनाम युद्ध, इसके साथ ही आर्थिक मंदी जो आई थी आ, ब्रिटेन और अमेरिका में, और तीसरी चीज जो मैंने आपको बताया मलिन बस्तियों की समस्या। इन तीन कारणों से आ, भूगोल में अतिवाद की विचारधारा को बल मिला। देखिए, जब वियतनाम युद्ध हो रहा था तो बहुत से निर्दोष अमेरिकियों की जान गई, तो लोगों ने कहा ये सब राजनीतिक निर्णय जो किए जा रहे हैं उसका परिणाम है, तो मनुष्य के निर्णय वगैरह पर फोकस करो और ये जो मात्रात्मक तकनीकें हैं इनको शोध में उतना ज्यादा स्थान नहीं देना चाहिए। अब देखिए, अगर हम लोग कहें सॉरी जो आपकी भूगोल में अतिवाद है, इसमें किन किन ज्योग्राफर्स ने सबसे ज्यादा योगदान दिया? विलियम बंगी, इन्होंने थ्योरेटिकल Geography नाम की बुक लिखी। आ, ये बहुत पहले से ही काम करते आ रहे थे आ, भूगोल में अतिवादी विचारधारा के लिए। थ्योरेटिकल Geography इनकी बुक है और पृथक बस्ती की समस्या को लेकर के इन्होंने काम किया था। फिर डेविड हार्वे भी हैं, ये शुरू में आ, थोड़ा सा आ, मात्रात्मक क्रांति की ओर झुके थे, लेकिन आगे चल के इन्हें विश्वास हो गया कि जब तक मार्क्सवादी तरीके को नहीं अपनाया जाएगा, यानी जब तक भूगोल में अतिवादी जो विचारधारा है उसको इंट्रोड्यूस नहीं किया जाएगा, तब तक हम लोग जो मनुष्य की समस्याएं हैं, खासकर जो आप कह लीजिए जो एक असमानता की समस्या है, अमीर गरीब का भेद है, इस तरह की समस्याओं का समाधान हम लोग नहीं कर सकते। एक देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बुक है एंटीपोड पत्रिका, इसको निकाला था अमेरिका के क्लार्क विश्वविद्यालय के विद्वानों द्वारा निकाला गया, 1969 में ये सामने आई और इसने भूगोल में जो अतिवाद की विचारधारा है उसमें उसको आगे बढ़ाने में काफी योगदान दिया। इसमें कुछ लेख आते थे अलग-अलग ज्योग्राफर्स के जो ये समझाते थे कि क्यों भूगोल का अब जो स्वरूप है वो रेडिकल होना चाहिए, या कह लीजिए कि भूगोल का जो स्वरूप है वो कहीं ना कहीं समानता की ओर ले जाए समाज को, ऐसा होना चाहिए। हाँ, तो एंटीपोड पत्रिका इंपॉर्टेंट है अतिवादी विचारधारा को भूगोल में इंट्रोड्यूस करने के लिए। तो इस प्रकार कौन-कौन सी चीजें थी जिन्होंने भूगोल में आ, अतिवादी विचारधारा को सपोर्ट किया? विलियम बंगी हो गए ज्योग्राफर, रिचर्ड पीट हो गए, ये नाम आप याद रखिएगा, डेविड हार्वे हो गए और एंटीपोड पत्रिका हो गई। अब देखिए जो अगली विचारधारा हम लोग देखेंगे वो है यथार्थवाद की विचारधारा। इंग्लिश में इसको कहते हैं रियलिज्म।
तो देखिए, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। यथार्थवाद क्या कहता है, वास्तविकता जो है मस्तिष्क से अलग स्वतंत्र रूप में है। आपको याद होगा शुरू में हम लोगों ने देखा था कि आदर्शवादी मानते थे कि जो विश्व है वो मनुष्य के मस्तिष्क के अंदर है, या कह लीजिए हम विश्व को जैसा देखते हैं वैसी ही दुनिया हमको दिखाई देती है। पर यथार्थवादियों ने क्या कहा कि देखिए वास्तविकता सबके लिए एक जैसी है, जैसे पर्वत है तो वो सबके लिए है, अगर आपका पैर कहीं पे लड़ता है तो आपके भी चोट लगेगी, दूसरे के भी। यथार्थवादी कह रहे हैं कि वास्तविकता आपके मस्तिष्क पे डिपेंड नहीं करती है, मस्तिष्क से अलग स्वतंत्र रूप में विद-, आ, आ, वास्तविकता विद्यमान है। तो गिब्सन ने कहा कि जो यथार्थवाद है ये आदर्शवाद के विपरीत था, यानी कि जो आदर्शवाद की विचारधारा है इसके विपरीत में, आ, यथार्थवाद की विचारधारा है। अच्छा देखिए, प्लेटो का जो मानना था, यानी कि जो प्लेटो थे ये कहीं ना कहीं आदर्शवादी थे। ये कहते थे स्थान और समय में दिखने वाली चीजें अस्तित्व में नहीं है, यानी कि ये थोड़ा सा, आ, जो प्लेटो थे एक दार्शनिक थे, ये थोड़ा सा स्पिरिचुअल टाइप की बात, आ, हो गई कि जो स्थान और समय में आपको चीजें दिख रही हैं वो वास्तविक नहीं है, वो आपके मन की, आ, उपज है, यानी कि आप जैसा, आ, दुनिया को देख रहे हैं वैसी ही दुनिया आपको दिख रही है। अरस्तु इसके अगेंस्ट में थे, और यानी कि जो अरस्तु है वो यथार्थवादी था। वो क्या कहता था कि देखिए दुनिया को आप महसूस कर सकते हैं, पहाड़ को आप छू कर देख सकते हैं, इस टाइप की बातें अरस्तु कहता था। तो भौगोलिक व्याख्या में इन्होंने सिद्धांत और मॉडल के उपयोग की वकालत की, यानी यथा-, यथार्थवादी जो हैं ये भी सिद्धांत है, मॉडल है, अ, इसके उपयोग को, अ, भूगोल में प्रोत्साहित करते थे। 19वीं सदी, अ, सत-, जो सदी थी इसमें यथार्थवाद का रूप थोड़ा सा बदल गया। आ, नेव यथार्थवाद का जन्म हुआ और इसके जन्मदाता कौन थे? कुक विल्सन। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि नेव यथार्थवाद का जन्म, आ, किसके, आ, प्रयासों से हुआ, तो कुक विल्सन इसका आंसर होगा। इसमें नेव यथार्थवाद में क्या कहा गया कि अस्तित्व में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे आप समय और स्थान में देख ना सकें। दो चीजें कही जा रही हैं, एक टाइम, दूसरी स्पेस, यानी कि धरातल में जो कुछ है उसको आप देख सकते हैं। अब ये टाइम स्पेस के कॉन्सेप्ट में नहीं जाएंगे, थोड़ा सा साइंस हो जाएगा और ऑब्जेक्टिव में आपसे ये पूछा भी नहीं जाना है। तो आ, आपका जो कॉमन सेंस है, जो सामान्य ज्ञान है, उसकी मदद से आप वास्तविकता को जान सकते हैं। जैसे कि मिट्टी आपके हाथ में कैसी महसूस होती है, पानी का स्वाद कैसा होता है, इसको जान सकते हैं आप केवल अपने कॉमन सेंस से। ये कहना कि जो, आ, दुनिया है इसको हम अपने सेंसेस से या अपने अंगों से सही तरीके से नहीं जान सकते, ये मस्तिष्क पर निर्भर है, ये चीज सही नहीं होगी। आप चीजों को अपने कॉमन सेंस से जान सकते हैं, ये चीज, आ, यथार्थवादियों ने कही। वर्तमान में आलोचनात्मक यथार्थवाद चल रहा है।
यानी यथार्थवाद का जो अगला चरण था आलोचनात्मक यथार्थवाद, उसका विकास हुआ है और इसका श्रेय किसको जाता है? टीपी नन को। याद रखिएगा, टीपी नन नाम आए तो एक तो ये यथार्थवाद से जुड़े हैं और अगर थोड़ा और डिटेल में आ जाए तो आलोचनात्मक यथार्थवाद से ये जुड़े हुए हैं। अगली थ्योरी है वेलफेयर Geography यानी कल्याणकारी भूगोल। देखिए, फिर से वही बात आ जाती है कि जब Geography में मॉडल सिद्धांतों का उपयोग हो रहा था तो एक समस्या खड़ी हो गई कि मनुष्य का जो विकास है, खासकर मनुष्य का जो कल्याण है, जो वेलफेयर है, जैसे गरीबी की जैसी समस्याएं हो गई, इन पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया जा रहा था। तो ऐसे में कल्याणकारी भूगोल सामने आई। इसमें एक बहुत ही देखिए महान ज्योग्राफर है स्मिथ, इनका नाम याद रखिए। अगर कल्याणकारी भूगोल से कोई क्वेश्चन आएगा तो बहुत संभावना है उसमें स्मिथ का नाम जरूर होगा। तो आप आंसर में बताएंगे कि कल्याणकारी भूगोल में निम्न में से कौन संबंधित है, तो आप आंसर लगाएंगे स्मिथ। इनकी बुक कौन सी है? An introduction to the geography of social wellbeing. नाम याद रखना कोई बुक का कठिन नहीं है, सोशल वेलबींग पे ही ये बुक लिखेंगे क्योंकि वेलफेयर से, कल्याण से जुड़े हुए हैं। तो जो सोशल वेलबींग है यानी कि जो सामाजिक कल्याण है, इसके ऊपर अगर इनकी बुक है तो कोई आश्चर्य की बात नहीं है। तो बुक का नाम आप याद रखिए। और अपनी बुक में इन्होंने क्या किया, जीवन स्तर के सूचकों को विकसित किया। यानी कि जैसे ये पता लगाना है कि किसी एरिया में रहने वाले कितने परसेंट लोग आ, अच्छा जीवन स्तर जी रहे हैं, कितने लोगों का जीवन स्तर खराब है, तो इसको आ, मापने के लिए इन्होंने जीवन स्तर सूचकों का निर्माण किया। इन्होंने देखिए कुछ महत्वपूर्ण बातें कही। व्यक्ति का जीवन स्तर किसी क्षेत्र विशेष के वातावरण और आर्थिक राजनीतिक निर्णयों का परिणाम है। यानी आपका जीवन कैसे होगा, एक तो आसपास का जो इन्वायरमेंट है, संसाधन कितने उपलब्ध हैं, कृषि की भूमि कैसी है, और इसके साथ ही आर्थिक राजनीतिक निर्णय कैसे लिए जा रहे हैं, यह भी इंपॉर्टेंट है। केवल इन्वायरमेंट की भूमिका नहीं है, यह भी इंपॉर्टेंट है कि आपके देश की सरकार कैसे निर्णय ले रही है। शायद एक देश हो जहां पर जैसे भारत है, तो यहां पर हमारे यहाँ जो पिछड़े समुदाय हैं उन पर पर्याप्त ध्यान दिया जाता है। कुछ ऐसे भी देश होंगे जहां पर नहीं दिया जाता है। तो ऐसे में आपके जो राजनीतिक निर्णय हैं वो भी व्यक्ति के जीवन स्तर को प्रभावित करते हैं। और इसके साथ ही इन्होंने कहा कि अलग-अलग राज्यों में, अलग-अलग प्रदेशों में जो जीवन स्तर का सूचक है वो एक समान नहीं होता है। यानी कि कहीं पे मान लीजिए दो जगह हैं, सिंपल तरीके से देखते हैं, दो जगह हैं, एक जगह पे हो सकता है अगर आपके पास 100 स्क्वायर फीट का घर है तो आपका जीवन स्तर, चलिए 100 कुछ कम हो गया, 500, 500 स्क्वायर फीट का अगर घर है एक जगह पे आपके पास, तो आपका जीवन स्तर हो सकता है ठीक ठाक माना जाए। वहीं पर एक मान लीजिए गांव है, तो यहां पर 500 स्क्वायर फीट का घर किसके पास होगा, जो गांव के सबसे गरीब व्यक्ति हैं, जबकि एक मुंबई जैसे शहर में 500 स्क्वायर फीट जगह आपके पास होना एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी। तो अलग-अलग जगहों पर जो जीवन स्तर का सूचक है वो एक जैसा नहीं हो सकता है। अच्छा, स्मिथ जो स्मिथ हैं, इनके कार्यों का स्रोत क्या था? ब्रेसी महोदय ने जो पहले काम किए थे। कुछ और तथ्य भी देख लेते हैं। देखिए, कल्याणकारी भूगोल को परिभाषित सबसे पहले किसने किया? ब्रिटिश भूगोलवेत्ता थे एस के नाथ। तो ये आपको नाम बेसिकली याद रखना है। ब्रिटिश भूगोलवेत्ता एस के नाथ ने कल्याणकारी भूगोल को परिभाषित किया। अच्छा, इसके साथ ही परेटो जो है, अगर इनका नाम आता है तो ये भी कल्याणकारी भूगोल से जुड़े थे। क्वेश्चन आ जाए कल्याणकारी भूगोल से निम्न में से कौन से ज्योग्राफर संबंधित है, तो इसके नाथ भी संबंधित हैं, परेटो संबंधित हैं और स्मिथ तो आपको याद ही रखना है। स्मिथ महोदय की एक और बुक है, एक पहले बुक देखिए, एक और बुक है human geography welfare approach. तो इस बुक में इन्होंने कल्याणकारी भूगोल के चार मुख्य उद्देश्य बताए हैं, कौन क्या, सॉरी कौन क्या कहां कैसे। तो ये चार उद्देश्य इन्होंने बताए हैं। बेसिकली इनका मतलब क्या है, कौन मतलब आ, वो कौन लोग हैं जिनको सहायता के सहायता की जरूरत है, आ, क्या मतलब कि किस तरह की सहायता की जरूरत है, शिक्षा चाहिए, स्वास्थ्य चाहिए, रोजगार चाहिए। इसके साथ ही कहाँ यानी कहाँ पहुंचाना है, ये लाभ कहाँ पहुंचाना है, और कैसे मतलब प्रोसेस क्या होगा। जैसे भारत में नरेगा एक प्रोसेस हो गया गरीबों तक लाभ पहुंचाने का, तो यानी प्रोसेस क्या होगा। तो ये human geography वेलफेयर अप्रोच किसकी बुक है, स्मिथ की, और इसमें इन्होंने चार मुख्य उद्देश्य बताए हैं कल्याणकारी भूगोल के अध्ययन के। तो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम लोगों ने जो रिसेंट ट्रेंड इन geography है, इनमें से लगभग सभी टॉपिक्स को कवर कर लिया है। अब मैं आपको दो और टॉपिक पढ़ाकर, एक तो व्यवहारवादिता यानी कि बिहेवियरलिज्म जो है geography में, और दूसरा टाइम geography, ये दो टॉपिक पढ़ाने के बाद इस पूरे का, ये जो पूरा सेगमेंट है रिसेंट ट्रेंड इन geography का, इसको हम लोग कंप्लीट कर लेंगे।